This video is just for entertainment purpose. Everything said in this video doesn't mean to hurt anyone. Enjoy.
Hello guys, mirchi news में आप लोगों का स्वागत है। अरे भैया, ये प्रीतो और अक्कू कहाँ गायब हो गए? ये अंडरग्राउंड क्यों हो गए हैं? ऐसा कौन सा जुल्म कर दिया है इन लोगों ने जो इनको अंडरग्राउंड कर दिया गया? ऐसी कोई बड़ी बात तो हुई नहीं, दीदू ही तो आई हैं। इसमें इतना डरने की कौन सी बात थी कि आप लोग यूट्यूब पे वीडियो डालना ही छोड़ गए हैं। माजरा क्या है? चलिए उसके बारे में तो बाद में बात करेंगे, पहले हम बात करते हैं जिनकी वजह से ये सब हो रहा है, यानी कि दीदू। तो जो दीदू हैं उनकी बातें बहुत बड़ी-बड़ी होती हैं, लेकिन वो बातें टाइम टू टाइम, अ, सिचुएशन के हिसाब से चेंज होती रहती हैं। जैसे कि आप लोगों ने अभी देखा ही होगा कि जो दीदू हैं वो बड़ी ही शांत सी बैठकर इमोशनल सी होकर जो हैं अपने और अपनी सासू माँ के रिश्तों के बारे में चर्चा करती हैं। वो पूरा एक्सप्लेन करती हैं कि उनकी सासू माँ सासू माँ नहीं है, वो तो एक दोस्त हैं, दोस्त से भी बढ़कर हैं। उनकी माँ जो है वो माँ है, लेकिन अपनी सासू माँ को वो माँ भी नहीं समझती हैं, सासू माँ भी नहीं समझती हैं, उनको वो एक दोस्त समझती हैं। जी हाँ, कुछ इस तरह की बातें कर रही थी जिसमें वो ये दिखाने की कोशिश कर रही थी कि उनका उनकी सासू माँ के साथ एक बहुत ही प्यारा सा अच्छा सा बॉन्ड है जिसको कोई भी समझ नहीं सकता है। और, और भी बातें बहुत सारी की थी, आ, कि जैसे कि मेरी मम्मी को तो मैं ज़्यादा टेंशन वाली बातें बताती नहीं हूँ, वो मैं अपनी सासू माँ को बता देती हूँ, क्योंकि मम्मी को तो सिर्फ प्यार करना है ना, और सासू माँ को टेंशन देनी है, है ना दीदू? तो चलिए छोड़िएगा, दीदू ने जो इतनी बड़ी-बड़ी बातें की कि वो अपनी सासू माँ को भी उतना ही प्यार करती हैं, उतना नहीं, थोड़ा सा उन्नीस बीस का फ़र्क होता है, थोड़ा सा प्यार ज़्यादा अपनी माँ को करती है, क्योंकि माँ तो माँ होती है और सासू माँ को इन्होंने दोस्त बना लिया है और दोस्त कभी माँ के बराबर हो नहीं सकता है। तो कुछ उल्टा पुल्टा घुमा फिरा के इन्होंने कहा कि पहले नंबर पे इनकी माँ है और दूसरी नंबर पे इनकी सासू माँ है, लेकिन फिर भी इक्वल प्यार करती हैं, कुछ इस तरह से बोल रही थी। तो चलिए दीदू एक बात बताइए, जब घूमने फिरने की बारी आती है तो हमेशा आप अपनी माँ को ही अपने साथ लेके जाती हैं, सासू माँ को तो गिनी चुनी बार ही लेके गई हैं, तो ऐसा क्यों? और बाकी देखा जाए तो इसमें, आ, जो हम कहेंगे वो कमी सिर्फ दीदू की ही नहीं, उनके हस्बैंड की भी है। वो क्यों नहीं चाहते कि उनकी मम्मी उनके साथ जाए? वो क्यों चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ उनकी सासू माँ ही उनके साथ जाए? मतलब चलो मान लिया, इन्होंने तो देखो साफ-साफ कह दिया था कि मेरी सासू माँ मेरी माँ की जैसी हैं, लेकिन माँ एक माँ होती है, माँ का ओहदा थोड़ा बड़ा होता है, तो मेरी खुद की माँ मेरे पहले नंबर पे, मेरी पति की माँ जो है वो मेरे लिए एक दोस्त है, माँ से थोड़ा सा कम है। तो इनका पॉइंट ऑफ व्यू तो इन्होंने बता दिया कि ये रीज़न है।
लेकिन भट्टू, इनके हस्बैंड, उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? वो तो बिल्कुल गूंगे बहरे बनकर बैठे रहते हैं, बिल्कुल डमी की तरह। हाँ कहो तो हाँ, ना कहो तो ना। मतलब खुद का कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है, खुद की कोई बातें नहीं होती उनकी, सिर्फ साइलेंट रहते हैं। जब कैमरा मुंह पे लगा दो तो एक स्माइल दिखा देंगे, टिंग टोंग, that's it. तो भट्टू एक बात बताओ, तुम्हारी वाइफ अपने व्लॉग में बार बार बोलती हैं, गाइस आप लोगों को याद हो जब इनकी सासू माँ कानपुर में थी तो वो बार बार बोलती थी, दीदू मेरी सासू माँ को घूमने का बहुत शौक है, बाहर जाने का बहुत शौक है, दो मिनट में रेडी हो जाती है बाहर जाने के नाम पे, राइट? तो कुल मिला के कहा जाए कि उनकी सासू माँ को घूमने का शौक तो है, लेकिन उनके बेटे यानी कि भट्टू में दम नहीं है। उनको अपनी माँ को साथ ले जाएं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उनकी जुबान भी नहीं खुलती है। तो दीदू जब आपकी सासू माँ कानपुर आती हैं तब आपकी सासू माँ को घूमने का शौक होता है, लेकिन जब आप लोग यहाँ आते हैं तो आपकी सासू माँ का घूमने का जो शौक है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। वो घर पे रहना चाहती हैं, अपने पति के पास रहना चाहती हैं। इसी तरह के एक्सप्लेनेशन देती हो ना जब एक्सक्यूज़ देने का टाइम आता है तो। तो गाइस बात ऐसी है कि घूमने के नाम पे ये सिर्फ और सिर्फ अपनी मम्मी को साथ लेके जाती हैं। चलो इन्होंने अपना जो था कि चलो मुझे अपनी मम्मी को लेके जाना है, ले गई, लेकिन भट्टू तुम्हारी मम्मी को भी तो घूमने का शौक है ना, उसका ख्याल कौन रखेगा? ससुराल में आके रहते हो, इसका मतलब ये तो नहीं कि अपने घर वालों को भूल जाओगे। चलिए एक बात और बता देते हैं कि भट्टू की अपने घर में कितनी चलती है, या ये खुद जो है इनके अंदर इमोशंस नाम की चीज़ें हैं भी या नहीं हैं। अब देखिए जब दीदू को जब भी यहाँ पर आना होता है अपने मायके में तो वो क्या करती हैं, शॉपिंग करती हैं। किसके लिए? अपने भांजे के लिए। तो क्या भट्टू का कोई भाई, भतीजा, भांजा कुछ भी नहीं है? उनको तो कभी भी किसी के लिए भी शॉपिंग करते हुए नहीं देखा। क्यों भैया, बिल्कुल भी नहीं चलती घर में? ऐसा भी क्या रोब है आप लोगों पे, समझ में नहीं आता। और दीदू आप भी, आप क्या सिखा रही हैं? अब गाइस देखो यहाँ से प्रूफ मिलता है कि जो प्रीतो है वो अपनी दीदू की जैसी बनना चाहती हैं। जो प्रीतो हैं वो भी हमेशा एक ही बात करती हैं कि जो उनका बेबी है आ, उसका जो भाई या बहन होगा वो कौन होगा, सिर्फ और सिर्फ दीदू के बच्चे होंगे, राइट? जबकि उनके खुद के घर में उनकी ननंद का एक बेटा है अन्वित, उसके बारे में कभी भी बात नहीं करती। उन्होंने आज तक अपने व्लॉग में एक बार भी नहीं बोला कि देखो जो मेरे ननंद का बेटा है वो मेरे बेबी का भाई लगता है, नहीं। हमेशा क्या बोलेंगी, जो इस दुनिया में है ही नहीं उनकी बातें करती हैं कि मेरी बहन के बच्चे होंगे वो मेरे बच्चे के भाई बहन लगेंगे, ये होगा वो होगा, स्टोरी बनाती रहती है। लेकिन जो इस दुनिया में प्रेजेंट है उसका नाम तक नहीं लेती। क्यों? क्योंकि उन्होंने ये सारी चीज़ें अपनी ही बहन से सीखी हैं। उनकी बहन भी यही करती है, अपनी ही बहन के बच्चे यानी कि प्रीतो का जो बेबी है उसके लिए हमेशा कपड़े लेके आती हैं। जब भी वो बाहर जाती हैं तो कपड़े देखते ही उनका मन करता है कि बच्चों के लिए कपड़े ले लें, लेकिन अपने जेठ के बच्चे यानी कि अपने हस्बैंड के ब्रदर के जो बच्चे हैं उनके बारे में कभी भी नहीं सोचती, कभी भी उनके लिए कपड़े नहीं लेके आती, कुछ भी नहीं लेके आती हैं। खाली हाथ मुंह उठा के अपने ससुराल जाती हैं, वापस आ जाती हैं। सिर्फ बातें करने के लिए उनके पास होता है, मैं अपनी सासू माँ के साथ ऐसी बॉन्डिंग है, ऐसी बॉन्डिंग है। अरे भैया, सासू माँ के साथ और भी लोग रहते हैं ना, उनके साथ भी कभी अपनी बॉन्डिंग दिखा दो कैसी है, राइट? तो ये जो इनकी पार्शलिटी, ये वाली बातें हैं वो थोड़ी अजीब लगती हैं कि चलो दीदू तो नहीं कर रही, लेकिन उनका हस्बैंड वो कहाँ है? वो उनका माइंड भी खाली रहता है क्या? या सिर्फ सासू माँ के लिए अकेले एक सूट जोड़ी कपड़े ला के दिखा देती हो, जूते दिला देती हो तो डन। बट्टू तुम भी अपना कुछ फर्ज निभा लो, या फर्ज के नाम पे बाबा जी का ठुल्लू ही है। अब बात ऐसी है कि जो अक्कू है वो इनकी तरह नहीं बन पाया और इसीलिए उसको साइडलाइन कर दिया गया है, अंडरग्राउंड कर दिया गया है। इसीलिए जो दीदू है उनको बार बार धमकी देती है। अब ऐसा भी हो सकता है कि दीदू जो है वो टाइम टू टाइम भट्टू को भी धमकी देती हो, किस बात की ये तो वही जाने, राइट? लेकिन वो इतने दबे हुए क्यों हैं अपने वाइफ के अंडर, वो समझ से बाहर है। गाइस अब आप लोग देखो कि ये कितनी बार अपनी ही बात से पलट जाती हैं। इन्होंने कहा कि ये अपनी माँ की आंखों में आंसू बर्दाश्त नहीं कर सकती, राइट? और यहीं से सारा झगड़ा प्रीतो के ससुराल वालों के साथ इनका शुरू हुआ था, क्योंकि इनका कहना है कि प्रीतो की ससुराल वालों की वजह से इनकी माँ की आंखों में आंसू आ गए थे, जो ये दीदू जो हैं बर्दाश्त नहीं कर पाई थी, और इसीलिए इन्होंने अपनी ही बहन के ससुराल वालों की यहाँ यूट्यूब पर इज्जत जो है उछाल दी थी। तो कहने का मतलब ये है कि माँ के आंसुओं की जो कीमत है वो बहन के ससुराल वालों की इज्जत से अदा की गई थी। ओके, दीदू ने, दीदू जो है इतनी ज़्यादा इमोशनल है अपनी माँ के लिए, तो फिर अब दीदू अपने व्लॉग में क्या कर रही हैं? अभी आप लोगों ने अगर देखा हो, जब वो शिमला में घूम रही हैं, नए नए घर देखने जा रही हैं, तो गाड़ी में जब वो बैठे होते हैं बैक सीट पर उनकी मम्मी और उनका भाई होते हैं। उनकी मम्मी अपने पुराने दिनों को, यानी कि जब उनके हस्बैंड जो हैं वो जिंदा होते हैं उस टाइम की बातें याद करके उनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, तो दीदू को गुस्सा आ जाता है। वो दीदू की insult, दीदू सॉरी अपनी माँ की insult करती हैं और बोलती हैं कि क्या है मम्मी तो हर होटल में जाती है, जहाँ पर भी जाती हैं शुरू हो जाती हैं कि आ, मेरे हस्बैंड यहाँ थे, ऐसे करते थे, वो करते थे। तो मतलब दीदू आज के दिन जब आपकी मम्मी की आंखों में आंसू आ रहे हैं तो उल्टा आप अपनी मम्मी को ही सुना रही हो।
उनको आप दोनों भाई बहन, आपका छोटा भाई और आप, अपनी वीडियो में शूट कर रहे हो कि देखो मेरी मम्मी किस तरह से रो रही है। तो आज आपको कुछ भी नहीं हुआ, आपके अंदर के जो इमोशन थे, आपका प्यार था आपकी माँ के लिए, जो आपकी माँ की आंखों में आंसू को बर्दाश्त नहीं कर सकता था, आज तो बड़े अच्छे से बर्दाश्त कर रहा था, राइट? तभी आप लोगों ने अपने व्लॉग में भी दिखाए हैं अपनी मम्मी के वो आंसू, और आपने तो इवन डायलॉग भी मारा है अपनी मम्मी के आंसुओं के ऊपर कि जहां देखो वहीं शुरू हो जाती हो। मतलब जहां देखो वहीं शुरू हो जाती हो, वो तुम हो। तुम्हारी माँ तो चलो अपने किसी किन्हीं यादों को याद करके रो रही है, उनकी आंखों में आंसू आ गए थे, और आज आप अपनी माँ के लिए कैसी बातें कर रहे हो।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
जी हाँ, सीमा हर चीज़ की होती है, लेकिन इनकी बातों की और जो बातें पलट जाती हैं सिचुएशन के हिसाब से, उनकी कोई भी सीमा नहीं होती। गाइस देखो, इन्होंने अपनी मम्मी के ऊपर ब्लेम लगाया कि ये हर जगह शुरू हो जाती हैं। अब आप लोग बताइएगा कि जब भी शिमला का नाम आता है तो क्या ये दीदू शुरू नहीं हो जाती हैं? क्या ये बार-बार अपनी उन्हीं घ-, घिसी-पिटी बातों को रिपीट नहीं करती हैं? क्या ये बार-बार नहीं बोलती हैं कि ये तो इमोशनली अटैच हैं इस प्लेस से, यहाँ पर इसके पापा रहते थे, दादा रहते थे, ये बातें वो बातें, क्या ये खुद रिपीट नहीं करती हैं? ये भी तो रिपीट करती हैं। फिर अपनी माँ पे कैसे इल्ज़ाम लगा सकती हैं? कैसे अपने हस्बैंड और भाई को, भाई के सामने अपनी माँ को ऐसी बातें बोल सकती हैं कि जहाँ देखो वहाँ शुरू हो जाती हैं? कैसे बोल सकती हो आप? तो प्रॉब्लम पता क्या है, जब ये इस तरह की ऊट पटांग बातें किसी और के लिए करती हैं, अक्कू के लिए, उनके घर वालों के लिए या किसी के लिए भी, तो इनकी मम्मी जो है उन चीज़ों में साथ देती हैं। याद है वो कीचड़ कीचड़ वाली बात? मम्मी को स्पेशल आकर इन्होंने फ़ोन दिखाया कि मम्मी देखो ऐसे बोला जा रहा है, तो मम्मी ने भी क्या बोला कि बोलने वाला ही कीचड़ होता है। ये नहीं बोला अपनी बेटी को कि बेटी आपको ऐसा नहीं बोलना चाहिए, वो तुम्हारी बहन का हस्बैंड है, इस घर का जमाई है, तो यहाँ अपने व्लॉग्स में कम से कम इस तरह की बातें मत करो। नहीं तो देख लो आंटी जी, आज आपकी बेटी आपके इमोशंस को भी क्या बोल रही है, ड्रामा, राइट? तो यही होता है जब बच्चों को टाइम से सही चीज़ें, सही और गलत जो है वो सिखाया नहीं जाता।
पचास बार बोले हैं पढ़ने निकले वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ आई ए बनो और देश को संभालो।
तो चलिए गाइस, शायद ऐसा हो जाता तो कुछ और ही बातें होती, पर छोड़िएगा, इनका तो ऐसे ही चलना है। अब बात करते हैं कि अक्कू और प्रीतो पर। तो देखो होता क्या है कि अष्टमी के दिन प्रीतो जो हैं वो अपने ससुराल में आ जाती हैं। उसके बाद जो है आपने देखा होगा कि अक्कू एक वीडियो डालते हैं अष्टमी वाली, वो नवमी के दिन जो डालते हैं, जिसमें वो अपनी मम्मी को एक, अ, फ़ोन गिफ्ट करते हैं।
अब आप लोग देखें कि फ़ोन आता है, ख़रीद के लाया जाता है, दिया जाता है, गिफ्ट भी, अनबॉक्सिंग भी की जाती है, सब चीज़ें की जाती हैं, लेकिन वहाँ पर प्रीतो कहाँ होती हैं, सो रही होती हैं, राइट। क्योंकि दिखाया था अक्कू जब आते हैं तो घर में वो प्रीतो सो रही होती है, उनकी मम्मी जो है वो पूजा कर रही होती है, बेबी उनकी गोद में होता है। अब देखो सवाल तो यहीं से खड़ा हो जाता है कि जिनके घर में जो वो पोचा लेके आए थे वो तक दोनों एक साथ मिलकर दिखाते हैं, ग्रोसरी का सामान आता है वो दोनों एक साथ मिलकर अपने व्यूअर्स को दिखाते हैं। अब तो फ़ोन आया था और उस टाइम में प्रीतो सो रही थी, मतलब वो वीडियो में ही नहीं आती है, तो यानी कि प्रॉब्लम तो है। और सेकंड थिंग, उसके बाद से वीडियोस नहीं आ रही हैं, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है। तो प्रीतो, अगर सच में आप दोनों के रिश्तों में आपकी बहन के आने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा है तो फिर आप लोग अंडरग्राउंड क्यों हैं? क्यों जानबूझकर कंट्रोवर्सी क्रिएट कर रहे हो? या अक्कू पर्पसली दीदू को गालियां पड़वा रहे हैं व्यूअर से? क्योंकि अक्कू को भी पता है कि कुछ ना कुछ कांड वो करेंगे, गालियां देंगे लोग व्यूअर्स जो हैं किसको, दीदू को, क्योंकि ऐसे ऐसे काम तो दीदू ही करवाती हैं। तो क्या ये अक्कू पर्पसली कर रहा है? बोलो बोलो। तो गाइज अक्कू तो इस बात का जवाब देगा नहीं, लेकिन हाँ आप लोग इस बात का जवाब जरूर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो ओके गाइज, आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, और तब तक के लिए bye bye. Please like and share the video and subscribe the channel. Thank you for.